हैं Usman Shaukat साहब को, प्रेसिडेंट हैं आप एंटरप्रेन्योरशिप ऑर्गेनाइजेशन के ईओ इस्लामाबाद। अस्सलाम वालेकुम, welcome to the show.
Thank you वालेकुम।
Please Shaukat साहब, प्लीज़ ये बताइए कि अब जबकि सुहेल साहब ने भी पॉइंट आउट किया है चीज़ें काफ़ी जो है वो प्राइम मिनिस्टर साहब ऑप्टिमिस्टिक हैं, अब चाहते हैं कि एक चार्टर ऑफ इकॉनमी हो, अब सारी पार्टीज़ एक पेज पे नज़र ही आती हैं आपके सामने अगर हम बात करें सिवाय एक पार्टी के, क्या समझते हैं आप इकॉनमी के लिए कितना ज़रूरी है ये क्लैरिटी और कितना ज़रूरी है ये आ, अगर हम कह सकते हैं ये coalition?
Ji, thank you very much. देखें, this is the need of the hour. I believe that right now सबसे ज़्यादा जो रिक्वायरमेंट है वो हमारी एक चार्टर ऑफ इकोनॉमी की है।
Hmm
जैसे सुहेल अल्ताफ़ साहब ने कहा कि अ बिजनेसमैन नीड्स कंटिन्यूटी, हमें एक कंटिन्यूटी ऑफ पॉलिसीज़ चाहिए। We need to know कि आज जो एक पॉलिसीज़ इंसेंटिवाइज करती हैं एक इंडस्ट्री को, वो कल तब्दील नहीं कर दी जाएंगी।
hmm
लिहाजा इस चीज़ को बिजनेस कॉन्फिडेंस कहा जाता है और ये इस वक्त इंस्टिल करना इकोनॉमी में बहुत ज़रूरी है। कुछ चीज़ें हमारी इमीडिएट रिक्वायरमेंट्स हैं, I believe, जो चार्टर ऑफ इकोनॉमी में हमें करने की ज़रूरत है। सिंपल, 65 बिलियन डॉलर्स की अराउंड हम इंपोर्ट करते हैं, 25 बिलियन डॉलर्स की हमारी एक्सपोर्ट है, 40 billion का एक whole है, Huge gap.
export, there is a huge gap.
ये कभी जो हम कहते हैं जी कशकोल आईएमएफ चला जाता है, कभी सऊदी चला जाता है, कभी चाइना चला जाता है, you need to fill that gap. You need to understand कि जब तक ये 40 बिलियन नहीं आप फिल करेंगे अपनी इंडिजिनस सोर्सेज से तो ये प्रॉब्लम रहेगी।
Exactly. Hmm
ये प्रॉब्लम को जब आपने डिफाइन कर लिया तो how will that be done? That can be done through import substitution as well as export enhancement. I believe इस वक्त सबसे बड़ी एक एक्सपोर्ट इमरजेंसी डिक्लेयर करने की जरूरत है। The government needs to declare an emergency on exports कि पैंसठ बिलियन तक हम अपनी एक्सपोर्ट्स को कैसे बढ़ा सकते हैं। आपने कहा प्राइम मिनिस्टर साहब ने बायलैटरल ट्रेड की फाइव बिलियन की बात की, यही कतरा कतरा दरिया बन के आपका सिक्सटी फाइव तक पहुंचेगा।
exactly. Hmm
बट उस एक्सपोर्ट इमरजेंसी के लिए कुछ चीज़ें रिक्वायर्ड हैं which I believe all of us need to immediately get together, all the political parties, all the stakeholders. Industrialization, आप अगर दुनिया के ममालिक को देखें, जर्मनी, यूएस, जापान, जिन्होंने तरक्की की, industrialization is the only way they move forward.
hmm
Rawalpindi chamber of commerce की बात की सुहेल अल्ताफ साहब ने, इन हमारा इनिशिएटिव था रिंग रोड जो रावलपिंडी की बन रही थी, उस पर हम बारहा ये कहते थे कि जी इंडस्ट्रियल पार्क्स को बनाया जाए और सस्ते इंडस्ट्रियल प्लॉट्स प्रोवाइड किए जाएं। जब तक इंडस्ट्रियलिस्ट को एक सस्ती इंडस्ट्रियल लैंड नहीं मिलेगा वो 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 कहां से फैक्ट्री लगाएगा?
exactly sir, बिल्कुल।
Industrial land is expensive in Pakistan.
मैं स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स की तरफ भी जाऊंगी, लेकिन सही पॉइंट टेकन सुहेल साहब। उस्मान साहब प्लीज़ ये बताइए कि बिल्कुल सही आइडेंटिफाई किया है सुहेल साहब ने कि टैक्स बेस बढ़ाना है, टैक्स नेट नेट इंक्रीज करना है और साथ साथ हमें टैक्स पेयर्स की तादाद पे ही फोकस करना है। लेकिन अगर टारगेट्स की तरह दिया जाए कि आपको हर साल इतने टैक्स पेयर्स बढ़ाने हैं, थाउजेंड और वट हर जो है वो टैक्स अफसर को ये टारगेट दिया जाए, तो आप नहीं समझते फिर वही बिजनेस कम्युनिटी बोलेगी कि हमें तंग किया जा रहा है, हमें बार बार तंग किया जा रहा है, हमें एक वन विंडो ऑपरेशन हो, एक बार पूछा जाए और उसके बाद जो है वो that's it, फिर पूरे साल हमें तंग ना किया जाए, हमें जो बोलेंगे हम निकाल के दे देंगे। क्योंकि कितने इन्वेस्टर्स, कितने बिजनेसमैन ऐसे होते हैं, उनका यही कहना है कि हमें बार बार हर महीने पाँच साल के रिकॉर्ड, चार साल के रिकॉर्ड ना बोला जाए, एक बार कहा जाए, तो ये भी मुमकिन है?
जी बिल्कुल बिल्कुल मुमकिन है। एंड I think इसके लिए हमें एक टैक्स कल्चर को प्रमोट करने की ज़रूरत है और एक इंक्लूसिव टैक्स कल्चर बनाने की, rather than coercive tax culture.
हम्म हम्म
हमारा ये अनफॉर्चुनेटली जो आपने बात की, ये एक थोड़ा सा कोअर्सिव कल्चर है, जो सुहेल अल्ताफ़ साहब ने भी बात की कि जो बेस अभी है हमारी उसी को स्क्वीज़ किया जाए।
ठीक है।
अल्टीमेटली इससे लैश बैक आता है।
हम्म
Broadening of the tax base के कई फ़वायद हैं और ज़ाहिर है हम उस तरफ जा रहे हैं, लेकिन I believe audit और इन चीज़ों से आपको एक ही दफ़ा अपने टैक्स पेयर को गुजारना चाहिए। बट I believe tax मराआत देनी चाहिए। For example, if you are a high tax payer, आप अगर बाहर के मुल्कों में जाते हैं तो you get incentives. For example, you get priority in in certain places.
Okay, हाँ।
आपको इवन एयरपोर्ट्स पे प्रायोरिटी दी जाती है, हाई टैक्स पेयर कार्ड्स दिए जाते हैं आपको, एक टैक्स कल्चर को इनकरेज किया जाता है वहाँ पे।
हम्म
Even at public places you are recognized. हम अपने और डिग्नेटरीज को लोगों को करते हैं, बट टैक्स पेयर आपका एक dignitary, I believe they should be recognized at the highest level.
जैसे गोल्ड कार्ड, प्लैटिनम कार्ड्स होते हैं, इस तरीके से कोई टैक्स पेयर का भी कार्ड होना चाहिए।
Exactly exactly एक टैक्स पेयर कार्ड्स होते हैं और बाहर उनको बाकायदा उस पर इंसेंटिवाइज किया जाता है, they feel proud कि we are one of the largest tax payers, hence we are getting this.
हाँ।
उनको बुलाया जाए प्रेसिडेंट हाउस में, उनको बुलाया जाए प्राइम मिनिस्टर हाउस में, हम औरों को बुलाते हैं, but they are the people who running your economy.
ओके
तो ये तब मुमकिन है जब आप एक इंक्लूसिव टैक्स सिस्टम बनाएंगे, लोगों को इनकरेज करेंगे।
ओके
एंड I believe देखिए again 35% percent corporate tax rate होना, 17 परसेंट जीएसटी होना, I believe इनमें भी करेक्शन की जरूरत है। आप जीएसटी को, अदर टैक्सेस को थोड़ा सा रीजनेबल लाएंगे तो आपका रिटेल सेक्टर, अदर सेक्टर्स जो हम बिलीव करते हैं अभी टैक्स नेट में नहीं आते, they will be more inclined to come.
हम्म
एक फिक्स टैक्स रिजीम की बात हुई थी एक ज़माने में, आ, आ, उसको दोबारा लाया जा सकता है।
हम्म अच्छा, फिक्स टैक्स रिजीम की बात की है आपने, तो क्या उसमें कोई कैटेगरीज कैटेगोरिकली हम डिवाइड कर देंगे ए बी सी में, जिस तरीके से ए क्लास है तो उससे ये ये कैटेगरी है और उससे इतना टैक्स लेना है, और अगर वो बहुत ही कोई छोटी सी टक शॉप है तो उससे कोई पर मंथ थाउजेंड या टू थाउजेंड इस टाइप का फिक्स टैक्स रिजीम में तो चला जाए?
लॉट ऑफ मेजर्स, एफटीओ जी जी एग्जैक्टली। अब देखिए ना आप POS, point of sale system, जो एफबीआर शॉप्स को कहता है कि आप लगाइए, फ्रैंकली स्पीकिंग कितनी इस वक्त रिटेल आउटलेट्स पे आप पीओएस देखती हैं?
जी
बड़ी शॉप्स पे आपको छोटे किराना स्टोर, छोटे मेडिकल स्टोर, छोटी छोटी दुकानों पे नहीं नजर आता, बट वो टैक्स नेट से बाहर है।
बिल्कुल नहीं, हाँ।
तो अगर एक बार कर दी जाए कैटेगरी ए बी सी कि ठीक है, people who are have a POS system वो तो as per their actual sales tax देंगे, बट जिनके पास नहीं है उनको रादर देन कहना कि आप पीओएस पे आ जाएं और आप ये चीज़ लगाएं, which again is a hindrance due to investment and all, आप उनकी एक कैप कर देंगे, यार अगर आप इस लेवल की शॉप हैं तो हम आपसे एक fix let's say X amount of tax लिया करेंगे मंथली बेसिस पे।
hmm हम्म
अगेन इंक्लूसिव उनके साथ एक मुशावरत के साथ।
मुशावरत के साथ, राइट।
जैसे आप एफटीओ ऑफिस है, माशाल्लाह सुहेल अल्ताफ साहब is also been appointed as the chief adviser.
हम्म
ये एक बहुत अच्छा रोल किया एफटीओ ने। एफटीओ ने ना इंडस्ट्री के स्टेक होल्डर्स को हिस्सा बनाया अपना, ताकि हमारी आवाज़ वहां तक पहुंच सके।
हम्म
तो something categorization, capping of the taxes across categories will definitely help. वो सेक्टर्स जो कुछ भी नहीं दे रहे, वो कहते हैं something is better than nothing, उनसे आप कुछ तो कैप करके टैक्स ले सकते हैं।
One of the pillar of generating revenue.
Ji exactly.
तो what do you think revenue और कैसे कैसे uh, जो है वो टारगेट किया जा सकता है?
फर्स्ट ऑफ ऑल, जिस तरह मैं going back to again my point, industrialization, Industrialization of the export incentives uh, and uh, pushing of the export industry. That's the need of the hour. हमें इमीडिएटली अपनी जो ट्रेड डेफिसिट है इस वक्त वो टू परसेंट ऑफ तकरीबन four percent of this year's GDP बन रहा है, इसको हमने ख़त्म करना है। आपको मैं मिसाल दूं, pharma sector, we part of the pharmaceutical sector.
हम्म
हमारी फार्मा सेक्टर में uh, इस वक्त export is less than two hundred million dollars,
और उसमें बहुत ह्यूज रूम है हमारे पास।
huge. हमारी टोटल एक्सपोर्ट 25 बिलियन है। India alone does 25 billion dollars in pharmaceutical export. हमारी textile is the only industry जिसको मराआत दी गई है, अनफॉर्चुनेटली उसको एक एक्सपोर्ट इंडस्ट्री दी गई।
और हमारी मेडिसिन काफ़ी स्ट्रांग है, मतलब एक दस रुपए की गोली भी काम कर देती है, दवाई अच्छी प्रोडक्ट्स हैं, right?
Exactly exactly very robust, very robust pharma industry. हम एक्सपोर्ट करते हैं टू 54 कंट्रीज और इंडिया 25 बिलियन डॉलर्स की अगर फार्मा एक्सपोर्ट करता है, why are we only doing 200 million?
या
इस पे गवर्नमेंट टैक्स भी अर्न कर सकती है। Only what we need to do is कि टेक्सटाइल से थोड़ा बियॉन्ड सोचें। हम टेक्सटाइल्स को पिछले कई सालों से देते रहे हैं, they have done a good job, आज भी कर रहे हैं, लेकिन मिनरल्स, आपके chemicals, food processing, pharmaceuticals, these are industries.
हम्म Balochistan is blessed.
Absolutely. मैं एक और बात करूं, हम लोग लास्ट ईयर एक श्रीलंका ट्रेड डेलीगेशन लेके गए, रिलीजियस टूरिज्म की बात हुई।
Hmm
आपको पता Pakistan is a hub of Buddhist religious tourism. हम लोगों ने इसको आज तक एक्सप्लोर ही नहीं किया।
hmm
Countries like Thailand, countries like Sri Lanka, they are willing to bring their people here, but we are not working on, on religious tourism. एक बहुत बड़ी टैक्स रेवेन्यू है जो हम टूरिज्म से कलेक्ट कर सकते हैं।
hmm
We need to promote that. We need to promote export incentives uh, to the industry. देखिए, एक्सपोर्ट होगी, value creation, wealth creation export के जरिए ही आप कर सकते हैं, and that is where you will earn taxes as well. लेकिन साथ साथ जो import tax on export goods है, फॉर एग्जांपल हम फार्मा की अगर बात करें तो हमारे रॉ मटेरियल्स पे टैक्स है, लेकिन वो रॉ मटेरियल से हम दवा वियतनाम, कैम्बोडिया, म्यांमार भी भेजते हैं।
hmm
तो किसी ने बड़ी सही बात की कि an input tax on a product that will be exported is actually an export tax in disguise.
hmm
तो गवर्नमेंट को ये भी देखना है कि do not have export taxes in disguise, have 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 rational and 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 reasonable taxes.
right, have to have it. Okay.